नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जिंजी किले के बारे में। तो अगर आप पहली बार मेरी चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ दोस्तों मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों, भारत में कई सारे ऐसे किले हैं जो सदियों से ही इतिहास और कहानियों को बयां कर रहे हैं। उन्हीं में से एक है जिंजी का किला, जिसे जिंजी दुर्ग या सेंजी दुर्ग के नाम से भी जाना जाता है। पुडुचेरी में स्थित यह किला दक्षिण भारत के सबसे बेहतरीन किलों में से एक माना जाता है। इसका निर्माण नौवीं शताब्दी में संभवतः चोल राजवंश द्वारा किया गया था। इस किले की खूबसूरती यह है कि यह सात पहाड़ियों पर निर्मित किया गया है, जिसमें कृष्ण गिरीश चंद्र गिरी और राजा गिरी की पहाड़ियाँ भी प्रमुख हैं। यह किसी प्रकार से निर्मित है कि छत्रपति शिवाजी ने इसे भारत का सबसे अद्भुत किला बताया था। वहीं अंग्रेजों ने इसे पूर्व का टॉय कहा था। जानकारी के मुताबिक आपको बता दें कि यह किला दीवारों से घिरा हुआ है। यह किला राजनीतिक स्वरूप से बनाया गया था कि दुश्मन इस पर आक्रमण करने से पहले कई बार सोचेगा, क्योंकि यह किला पहाड़ियों पर बना हुआ है। इसलिए आज भी यहाँ राज दरबार तक दो घंटे की चढ़ाई के बाद पहुँचा जा सकता है। यह किला लगभग 11 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल में फैला है, जिसकी दीवारों की लंबाई लगभग 13 किलोमीटर की है। इस किले का मुख्य आकर्षण राजगिरी है। इस किले की कई शासकों ने राज किया है। यह किला छत्रपति शिवाजी महाराज से लेकर मुगलों और नवाबों और अंग्रेजों के भी अधीन रहा है। सत्तरवीं शताब्दी में शिवाजी महाराज के नेतृत्व में मराठा द्वारा उसके किले को किसी भी हमलावर देना से बचाने के लिए किले को पुनर्निर्माणित किया गया था। फिलहाल ये किला तमिलनाडु पर्यटन क्षेत्र का एक सर्वाधिक रोचक स्थल है, जहाँ पर हर साल हजारों की संख्या में लोग घूमने आते हैं। तो दोस्तों, आज हमने जाना जिंजी किला के बारे में। तो दोस्तों, अगर आपको ये मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों मेरे वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और ऐसे नए वीडियो देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
You always want what you can't have, and while you have it, you can.